हिमानशी खुराना की मैनेजर निधी ने किया बड़ा खुलासा हिमानशी के सक्सहस में कौन डालना चाहता है रुकावत क्या शहनास के फैंस के मन में अभी भी है हिमानशी के लिए नफरत क्या अभी भी जारी है हिमानशी और शहनास के बीच कोल्ड वोर क्या है पूरी खबर चलिए जानते हैं बिग बॉस तेरा कंटेस्टेंट हिमानशी खुराना पंजाब में तो पहले से ही काफी पॉपुलर थी लेकिन बिग बॉस के बाद उनके फैंस अब पूरे इंडिया में बन गए हैं और इस पॉपुलारिटी का थोड़ा श्रे जाता है उनकी मैनेजर निदी को लेकिन कोई तो है जो हिमानशी के सकस से खुश नहीं है तबी तो वो निदी को हिमानशी का साथ छोड़ शेहनास को प्रमोट करने को कह रहा है वेल वीवर्स आप तो जानते हैं शेहनास और हिमानशी के राइवल्री के बारे में और दोनों के फैंस बिक दूस्रे के खिलाफ हैं और ऐसे में एक शक्स ने हिमानशी की मैनेजर को शेहनास को प्रमोट करने के लिए कह दिया निधी ने इस बात का सबूत अपर Twitter account पर कुछ chats के screenshot share करते हुए दिया और साथ में लिखा Don't know what you guys up to, people are dying and आप लोगों का big boss खतम होने का नाम ही नहीं ले रहा Get some good work, और नहीं है, तो indulge yourself in prayer, God bless you all But doing this thing, you can't stop me from reverting the queries, please आईए दिखाते हैं आपको इनके chats के screenshot Well, in chat से तो ऐसे ही लग रहा है कि ये कोई शेहनास का fan है जो हिमानशी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता और इसलिए वो निधी को शेहनास को प्रमोट करने को कह रहा है हाला कि अब तट इस बार की कोई भी confirmation नहीं है और ना ही हम इसकी पुष्टी करते हैं Well, निधी ने तो ये साब कह दिया कि वो किसी को भी प्रमोट करने में interesting नहीं है साथ ही उन्होंने शेहनास की तारीफ भी कर डाली कि उन्हें अब प्रमोशन की जरूरत नहीं है और वो अपने करियर में काफी अच्छा कर रही है Well, आपको बता दी कि 10 जून को आसेम और हिमानशी का एक और गाना आ रहा है जिसे देखने के लिए फैन्स काफी जादा excited हैं क्या कहना है आपका इस खबर पर बताईए हमें कमेंट सेक्षिन में तब तक stay tuned with us